नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार में चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की घोषणा हो रही हो गई है और बात हम लगातार विधानसभा उपचुनाव की ही कर रहे हैं। चारों सीटों के समीकरणों पर बात कर रहे हैं। इन चारों सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव को लेकर जो बिहार में गहमागहमी है, उस गहमागहमी पर बात कर रहे हैं। विधानसभा उपचुनाव से जुड़े हुए जो घटनाक्रम है, उन घटनाक्रमों पर बात हो रही है। हमारे साथ राष्ट्रीय लोक मोर्चा यानी उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी के प्रवक्ता, पार्टी के वरिष्ठ नेता रामपुकार सिन्हा मौजूद हैं इस वक्त और जाहिर है बिहार उपचुनाव पर ही बात होगी। हालांकि आपकी पार्टी कोई सीट किसी सीट पर नहीं लड़ रही है सिन्हा साहब, लेकिन आप एनडीए का हिस्सा हैं। एनडीए ने, बीजेपी ने उपेंद्र कुशवाहा से भी बड़ी उम्मीद लगा रखी है, खासकर तरारी की सीट पर, रामगढ़ की सीट पर थोड़ा प्रभाव है आपका, जो मैं समझता हूं उपेंद्र कुशवाहा का उस इलाके में। जितनी मेरी जानकारी है, prashant kishore को चुनौती मान रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं, नए खिलाड़ी हैं और सबसे पहले आप लोगों से पहले उन्होंने अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया और तरारी पर कर दिया।
देखिए, बिहार में prashant kishore जी कोई फैक्टर नहीं है। बिहार में दो ध्रुव की लड़ाई है, एक तरफ एनडीए, एक तरफ महागठबंधन।
जी।
और हम लोग हर समय चुनावी मूड में रहते हैं और एनडीए गठबंधन का एक एक कार्यकर्ता हर समय तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दिन चुनावी मूड में तैयार आता है कि कब कहाँ चुनाव हो जाए और हर परिस्थिति को हम लोग झेलने के लिए संकल्पित है।
जी।
जहां तक मैं बता देना चाहता हूं आपको अभिषेक जी, आप एक प्रखर युवा पत्रकार हैं और आपके चैनल के माध्यम से मैं पूरे बिहार वासियों को, देखिए बिहार की जनता
जी।
अधिकांश लोगों के शासन को देखा है, किसके शासन काल में कितना विकास हुआ ये बिहार की जनता बखूबी जानती है।
जी।
और बिहार में जो विकास पुरुष के नाम से जिस व्यक्ति को उपाधि मिला है वो है आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री बिहार के श्री नीतीश कुमार जी। और केंद्र में नरेंद्र भाई मोदी जी की सरकार है, तीसरी बार सरकार बनी है केंद्र में। तो दोनों मतलब भारतीय जनता पार्टी, जनता दल यू, हमारी पार्टी राष्ट्रीय लोक मोर्चा जिसके नेता हमारे आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, इसके अलावा चिराग पासवान जी है, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, केंद्र में मंत्री हैं, और जीतन राम मांझी जो एक महादलित समाज के एक प्रमुख चेहरा है बिहार और राष्ट्रीय स्तर पर। इन लोगों का एक गठबंधन बिहार की राजनीति में जो दिशा दे रहा है वो पूरे बिहार की जनता वाकिफ है इस मामले से।
नहीं, लेकिन उपचुनाव में जो सबसे पहला झटका लगा वो तो आप ही को लगा, आप ही की पार्टी को लगा। दो लोग पार्टी छोड़कर चले गए, परमानंद कुशवाहा, अजय कुशवाहा, और उन्होंने कहा कि भाई आपकी पार्टी का तो स्टैंड ही साफ नहीं है विधानसभा उपचुनाव को लेकर और खासकर बेलागंज उपचुनाव को लेकर। बात हम तरारी की कर रहे थे, बेलागंज की बात भी कर लेते हैं, क्योंकि आपकी पार्टी के दो लोगों ने पार्टी छोड़ दी है।
देखिए, हम लोग गठबंधन में हैं और गठबंधन का एक मर्यादा होता है, नियम होता है, कायदे होते हैं, कानून होते हैं। तो गठबंधन नियम कायदे कानून से ही चलता है। अब मान लीजिए कि हमारे गठबंधन के पार्टी को अगर वो सीट नहीं मिली तो अगर कोई उम्मीदवार लड़ना चाहे तो हमारे पार्टी को छोड़कर चले गए, उनका स्वागत है, उसमें हम कुछ नहीं बोल सकते हैं। हर आदमी स्वतंत्र होते हैं, लेकिन हम लोग गठबंधन से बंधे हुए लोग हैं और हमारे नेता गठबंधन का जो राजनीतिक धर्म होता है बखूबी निभाते हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है। माननीय उपेंद्र कुशवाहा जी राजनीति का जो गठबंधन धर्म होता है उसको अपने जिंदगी में शत प्रतिशत उतारने का काम करते हैं। और इसकी परिप्रेक्ष्य में मान लीजिए कि चार विधानसभा उपचुनाव में हमारी पार्टी नहीं लड़ रही है तो उस परिस्थिति में जो हमारे गठबंधन के जो सहयोगी पार्टी लड़ेंगे उनको हम लोग जाकर पूरा मुस्तैदी के साथ मदद करके और चारू का चारू एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार को जिताकर हम लोग लाने का काम
नहीं, लेकिन आ, आ, आपकी चुनौती भी आसान नहीं लग रही है। विधान लोकसभा चुनाव से अभी तक देखा जाए, लोकसभा चुनाव के पहले आपके प्रदेश अध्यक्ष ही चले गए जेडीयू में, उनकी पत्नी को टिकट दे दिया जेडीयू ने, वो जीत भी गई सीवान से। लोकसभा चुनाव में आपकी पार्टी के सुप्रीमो के साथ खेला हो गया, उपेंद्र कुशवाहा के साथ ही काराकाट में खेल हुआ और आप लोग भी स्वीकार करते रहे, खेल अपनों ने किया, एनडीए बीजेपी ने खुद नहीं किया तो बीजेपी के कुछ नेताओं की जरूर भूमिका रही, इ, इसका भी क्षोभ, इसका भी दुख आप लोगों को है। और अभी फिर उपचुनाव से पहले आपकी पार्टी को लोग छोड़ के चले गए, तो एक तरफ आप सदस्यता अभियान चला रहे हैं, दूसरी तरफ आपकी पार्टी के लोग छोड़कर चले जाते हैं चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले भी चले गए, उपचुनाव में भी चले गए, उपचुनाव से पहले भी चले गए।
करेंगे। देखिए, <clears throat> राजनीति जो हमारा राष्ट्र धर्म है, हम हमारे नेता आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी कार्यकर्ताओं के लिए समर्पित है। उसके बाद मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि राजनीतिक धर्म हम लोग निभाते हैं और राजनीतिक धर्म निभाने में गठबंधन धर्म में बहुत सीमा को पालन करना पड़ता है। हमारी कुछ महत्वाकांक्षा रहते हुए भी अगर राजनीतिक धर्म है गठबंधन का तो उसमें गठबंधन धर्म को निभाने का पुनीत कर्तव्य हम तमाम गठबंधन के कार्यकर्ताओं को बनता है। हमारे नेता के साथ कौन क्या किए अभी पर्दे के पीछे की बात जो बीत गई सो बात गई, लेकिन अब हमारे नेता जो राजनीतिक धर्म को निभा रहे हैं, जो गठबंधन धर्म को निभा रहे हैं, वो बिहार की राजनीति में उपचुनाव के साथ साथ 2025 का जो बिहार विधानसभा चुनाव होने वाला है उसमें बहुत बड़ा फैक्टर काम आएगा। और आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी का जो जमीनी हकीकत है, जमीनी पकड़ है, जमीनी कार्य है और कार्यकर्ताओं के मसीहा के रूप में वो जाने जाते हैं, तो 2025 में आप देख लीजिएगा और बिहार की जनता भी देखेगी और एनडीए गठबंधन भी देखेगा कि उपेंद्र कुशवाहा की ताकत और उपेंद्र कुशवाहा बिहार की राजनीति में ध्रुव तारा की तरह एनडीए गठबंधन की मजबूती के लिए संकल्पित रहते हैं।
चलिए, तो उपेंद्र कुशवाहा उपचुनाव में कमाल करेंगे, विधानसभा चुनाव में भी कमाल करेंगे। prashant kishore कोई फैक्टर नहीं है, नहीं है फैक्टर?
बिल्कुल नहीं, कोई कोई फैक्टर नहीं है।
चलिए, तो इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।